Hey guys, this is Ko Exotic Gaming, welcome back to a new video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिफ्लेक्शंस के बारे में। तो कैसे आप लोग अपनी रिफ्लेक्शंस इंप्रूव कर सकते हैं या फिर आप लोग अपनी रिएक्शन टाइम कैसे इंप्रूव कर सकते हो, वो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ सिंपल सी चार पांच टिप्स बताऊंगा, बट बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है and I am damn sure आप लोगों की रिफ्लेक्शन डेफिनेटली इंप्रूव होने वाली है। तो without wasting any more time let's get started. तो गाइस हमारी जो सबसे फर्स्ट टिप है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों की रिफ्लेक्शंस इंप्रूव करने में। वो है कि आप लोग अपनी कंट्रोल को मास्टर कर लो। मीन्स आप लोग को एक पर्टिकुलर कंट्रोल सेट कर लो एंड आप लोग उसे मास्टर कर लो। बार बार अपनी कंट्रोल अगर आप लोग चेंज करते हो ना, तो इससे आप लोगों की जो मसल मेमोरी है ना वो बिल्ड अच्छे से नहीं हो पाती। एंड जब आप लोगों की मसल मेमोरी बिल्ड नहीं होगी ना, तब आप लोगों को बार बार अपनी बटन्स को देखना पड़ेगा कि यहाँ पे मेरी पीक की बटन, यहाँ पे मेरी फायर की बटन, यहाँ पे स्कोप है, क्राउच है वगैरह वगैरह। तो आप लोग एक बार जब अपनी कंट्रोल को मास्टर कर लोगे ना, तो आप लोग ऑटोमेटिकली जब बंदा सामने रहेगा आप लोग खुद ब खुद वैसे रिएक्ट कर पाओगे। मीन्स अगर बंदा पीछे से आपको मार रहा है तो आप लोग डायरेक्टली टर्न करके मार दोगे या फिर आप लोग जंप वगैरह करके उसकी बुलेट डॉज करके फिर उसे रिएक्ट करके मार दोगे। तो आप लोगों को बार बार अपनी कंट्रोल बटन को देखना नहीं पड़ेगा। बट अगर आप लोग कंट्रोल मास्टर नहीं करोगे तो आप लोगों को क्या होगा, जब बंदा आप लोगों को पीछे वगैरह या लेफ्ट राइट कहीं से भी मारेगा तो आप लोग अपनी स्क्रीन तो स्वाइप करोगे, बट आप लोगों को अगर पीक करके मारनी रही या फिर आप लोगों को क्राउच शॉट या जंप शॉट मारनी रही तो बार बार आप लोगों को बटन पे देखना पड़ेगा कि यहाँ पे मेरी ये बटन है। तो इसके वजह से आप लोगों को जो टाइम है वो रिएक्शन का वो बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाता है। इसलिए आप लोग अपनी कंट्रोल को मास्टर कर लो। मीन्स आप लोग को एक पर्टिकुलर कंट्रोल सेट कर लो, बार बार अपनी कंट्रोल चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग किसी यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हो तो आप उनकी कंट्रोल कॉपी कर लेते हो, या फिर मेरी देखते हो तो मेरी कॉपी कर लेते हो, या फिर किसी की भी देखते हो आप तो किसी की भी कॉपी कर लेते हो। बट आप लोग ऐसा मत करो, अगर बार बार चेंज करोगे ना आप लोगों की मसल मेमोरी बिल्ड नहीं होगी। तो चलो अब हम चेक करते हैं हमारी सेकंड टिप। तो गाइस हमारी सेकंड टिप ये है कि आप लोग F P P T D M खेलो। देखो F P P T D M खेलने से आप लोगों को इसकी क्या बेनिफिट्स मिलेगी वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो देखो जब कभी भी आप लोग F P P T D M खेलते हो ना, तो सिर्फ आप लोगों को आगे ही की एरिया शो होती है। मीन्स पीछे क्या हो रहा है या फिर आप लोगों के लेफ्ट राइट पे उतनी अच्छे से दिखता भी नहीं है। जो आप लोगों की फ्रंट की एरिया ये फ्रंट की विजन मिल पाती है। तो इससे होता क्या, आप लोगों के जब लेफ्ट राइट से कोई बंदा शूट करेगा या फिर आप लोगों के बैक साइड से कोई बंदा शूट करेगा तो उस टाइम पे आप लोगों को रिएक्ट करके बंदे को मारना पड़ेगा। मीन्स आप लोगों को पता नहीं है कि बंदा है कहाँ पे। आप लोगों को जैसे बुलेट के शॉट्स पड़ेंगे या फिर आप लोगों को साउंड आएगा बंदा का, तब आप लोग रिएक्ट करके बंदे को मारोगे ना, तो इससे आप लोगों की रिफ्लेक्शन है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। तो रुको मैं अभी आप लोगों को एग्जाम्पल शो करता हूँ। तो इसके लिए आप लोग ये वाली क्लिप देखो। तो अभी यहाँ पे मैं शूट करते रहता हूँ, बट उसके बाद मैं जैसे ही रिलोड करते रहता हूँ तो उसके बाद यहाँ पे एक बंदा स्लाइड करके आता है, तो मैं अपनी रिलोड को कैंसिल करके एंड फास्ट रिएक्ट करके इस बंदे को काफी इजीली किल कर देता हूँ। तो इफ आप लोगों को अपनी रिफ्लेक्शन इंप्रूव करनी है तो आप लोग F P P T D M Khelo. And आप में से काफी सारे बंदे को एक प्रॉब्लम तो जरूर होती होगी कि एफ पी पी में आप लोग ठीक से बंदे को समझ नहीं पाते कि यार बंदा मार कहाँ से रहा है, पीछे से मार रहा है, लेफ्ट राइट कहाँ से मार रहा है, आप लोग ये नहीं समझ पाते। तो इस प्रॉब्लम की भी एक सिंपल सोल्यूशन है कि आप लोग ब्लड मार्क की हेल्प से आइडेंटिफाई करो कि बंदा मार किस डायरेक्शन से रहा है। अगर बंदा राइट साइड से मारेगा तो कुछ ब्लड मार्क ऐसी आएगी, एंड जब आप लोगों को बंदा पीछे के साइड से बुलेट हिट करेगा तो ब्लड मार्क ऐसी आएगी।
एंड अगर बंदा आप लोगों को लेफ्ट साइड से हिट करेगा तो ब्लड मार्क ऐसी आएगी और सामने से अगर आप लोगों को बंदा हिट करता है तो आप लोगों को ब्लड मार्क ऊपर के साइड में आएगी। तो चलो गाइस अब मैं आप लोगों को बताता हूँ टिप नंबर थ्री। तो देखो जब कभी भी आप लोग टीडीएम खेलो ना तो उस टाइम पे आप लोग ना अपनी मोबाइल फोन की जो वॉल्यूम है ना उसे बिल्कुल ही स्लो कर दो, मीन्स आप लोग बिल्कुल ही उसे कम कर दो। तो इससे होगा क्या, ना तो आप लोगों की फुटस्टेप की साउंड आएगी बंदे की, ना फिर आप लोगों को जो फायर की साउंड आएगी। तो उस टाइम पे आप लोगों को रिएक्ट करके बंदे को मारना पड़ेगा एंड इससे आप लोगों की जो रिएक्शन टाइम है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव होगी। बट आप लोगों के मन में एक डाउट होगा, जब हमें फुटस्टेप की साउंड नहीं आएगी, जब हमें फायर की साउंड नहीं आएगी तो हम बंदे को स्पॉट कैसे करेंगे एंड हमें पता कैसे चलेगा कि बंदा मार किस डायरेक्शन से रहा है। तो उस टाइम पे भी आप लोगों को ब्लड मार्क के हेल्प से आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि बंदा मार किस डायरेक्शन से रहा है, इसलिए मैंने आप लोगों को वो ब्लड मार्क वाली क्लिप शो की थी। तो चलो गाइस अब हम चेक करते हैं हमारी टिप नंबर फोर। तो टिप नंबर फोर ये है कि आप लोग अपनी साउंड सेंस है ना वो इंप्रूव करो। जब आप लोगों की साउंड सेंस इंप्रूव हो जाएगी ना तो आप लोगों के reflexes ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएंगे। तो वो कैसे मैं अभी आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। देखो जब कभी भी बंदा आप लोगों को मिड रेंज या लॉन्ग रेंज पे मारेगा ना उस टाइम पे आप लोग ब्लड मार्क के हेल्प से बंदे को रिएक्ट करके तो मार दोगे, बट जब बंदा आप लोगों के बहुत ही ज़्यादा क्लोज रहेगा कैम्प करके टीपीपी लेकर या फिर ऐसे ही रहेगा तो उस टाइम पे आप लोग ना ब्लड मार्क की हेल्प से नहीं मार पाओगे, क्योंकि उतनी देर में तो आप लोगों को बंदा फिनिश करके निकल जाएगा जब तक आप लोग ब्लड मार्क देखोगे। तो जब कभी भी बंदा आप लोगों के क्लोज में कैम्प करके रहेगा तो उस टाइम पे आप लोगों को अपनी साउंड सेंस के हेल्प से रिएक्ट करना पड़ेगा एंड उस बंदे को मारना पड़ेगा। तो आप लोग अपनी साउंड सेंस पे ध्यान दो, आप लोगों की रिफ्लेक्शन भी ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगी। तो अब मैं आप लोगों को एक ड्रिल बता देता हूँ जिसे आप लोगों को डेली पाँच मिनट प्रैक्टिस करनी है। तो आप लोग इस वाले बोर्ड के पास आना, रिएक्शन ट्रेनिंग सेलेक्ट करना, फिर उसके बाद डिफिकल्टी लेवल वन सेलेक्ट करके स्टार्ट कर देना। तो अभी आप लोगों को थ्री सेकेंड्स का टाइम दिया जाएगा सामने वाली बोर्ड को डाउन करने में। जैसे ही आप लोगों से बुलेट बॉडी पे या फिर हेड पे कहीं पे भी हिट करोगे तो ये बोर्ड डाउन हो जाएगा। इस पे आप लोग एटलीस्ट हंड्रेड स्कोर करने की ट्राई करना। तो आप लोग स्कोर ऊपर के साइड पे देख सकते हैं जहाँ पे टाइमर है, अभी यहाँ पे देख सकते हैं मेरी ट्वेंटी फाइव स्कोर है। तो आप लोग अपनी स्कोर हंड्रेड करने की ट्राई करना, एटलीस्ट हंड्रेड होनी चाहिए। तो जैसे ही आप लोगों की हंड्रेड स्कोर हो जाती है डिफिकल्टी लेवल वन पे, फिर आप लोग डिफिकल्टी लेवल टू पे जाना एंड डिफिकल्टी लेवल टू पे सिर्फ आप लोगों को दो सेकेंड्स का टाइम दिया जाएगा इस वाले बोर्ड को डाउन करने में। डिफिकल्टी लेवल वन पे आप लोगों को तीन सेकेंड्स का टाइम था, अब डिफिकल्टी लेवल टू पे आप लोगों को सिर्फ दो सेकेंड्स का टाइम दिया जाएगा। एंड डिफिकल्टी लेवल टू पे भी सेम है, आप लोग बॉडी पे मारो इस वाली बोर्ड की या हेड पे मारो, ये वाली बोर्ड डाउन हो जाएगी। तो आप लोग जैसे इस पे भी हंड्रेड स्कोर कर देते हो ना तो उसके बाद आप लोग डिफिकल्टी लेवल थ्री पे जाना। एंड डिफिकल्टी लेवल थ्री जो है ना ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, बट ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव भी है। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इस पर करना क्या है। देखो इस पर आप लोगों को सिर्फ दो सेकेंड्स का टाइम दिया जाएगा एंड ये बोर्ड आप लोग जब तक इसे हेड नहीं मारोगे ना ये बोर्ड डाउन नहीं होने वाला। तो इससे आप लोगों की हेडशॉट की एक्यूरेसी है ना वो इंप्रूव हो जाएगी, प्लस आप लोगों की जो रिफ्लेक्शन है वो भी इंप्रूव होने वाली है। तो इससे आप लोगों को डबल बेनिफिट मिलने वाली है। एक तो आप लोगों की हेडशॉट एक्यूरेसी इंप्रूव हो जाएगी, दूसरी आप लोगों की रिफ्लेक्शन इंप्रूव हो जाएगी। एंड मैंने आप लोगों को इस वाली वीडियो पे सिर्फ एक ही ड्रिल इसलिए बताई क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाती। तो अगर आप लोगों को और ड्रिल चाहिए तो आप लोग आई बटन पे जो वीडियो आ रही है आप लोग वो वाली वीडियो चेकआउट कर लो, उस पर मैंने दो और इफेक्टिव drills बताई है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है।
आप लोग वो वाली ड्रिल्स को भी प्रैक्टिस कर लेना ये वाली ड्रिल्स के बाद, उससे भी आप लोगों की जो रिफ्लेक्शन है इंप्रूव हो जाएगी। एंड गाइस मैंने थर्टी के स्पेशल मोन्टाज अभी तक इसलिए अपलोड नहीं करी ना, मैं क्या ही बताऊँ आप लोगों को। अभी मैं जिस टीयर पे हूँ ना उस टीयर पे भाई ऑलमोस्ट सारे के सारे बंदे जो है ना कैम करके खेल रहे हैं एंड जो लॉबी आ रही है ना भाई बहुत ही घटिया लॉबी आ रही है। इन थर्ड ड्रॉप पे कोई बंदा उतर ही नहीं रहा, पता नहीं कहाँ पे जा रहे हैं सारे बंदे। बट जैसे ही रिकॉल वगैरह करने पे जाता हूँ तो वहाँ पे भाई कोई ना कोई टीम कैम करके रहती है या फिर वहीं पे दो तीन स्क्वाड आकर थर्ड पार्टी मार देती है, इसलिए कोई अच्छी क्लिप रिकॉर्ड ही नहीं हो पा रही है। तो गाइस आप लोग टेंशन मत लो, मैं बहुत ही जल्दी मोन्टाज अपलोड करने वाला हूँ। बाय the way मेरी टीयर एस डोमिनेटर है एंड मेरी जो सारे फ्रेंड जिनके साथ मैं खेलता हूँ उनकी भी टीयर एस डोमिनेटर है। तो गाइस if आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना। And thanks for watching.